हेलो एवरीवन, स्वागत है सभी का फिर से Ramanujan school of studies zero to infinity में। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने कोशिश किया था कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक कर ले, बट हो नहीं पाया था। तो आज जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, 19, 20, तीन क्वेश्चन हम लोग करेंगे। काफी टाइम लग जाता है एस एल लोनी के बुक के क्वेश्चन को करने में, क्योंकि हर एक क्वेश्चन में कुछ नया कॉन्सेप्ट है, कुछ नया चीज सीखने को मिलता है। तो मैं सभी को एडवाइस करूंगा कि प्लीज इसी बुक को फॉलो करें अगर आप आई I T JEE mains या एडवांस का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। राइट, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, बैक जाते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18 क्या कह रहा है। ये सब हम लोगों ने किया था। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है find the equation of circle which passes through point है 5 7 8 1 और 1 3। चलिए जी स्टार्ट करते हैं। सो वी, यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस ले लेते हैं क्वेश्चन नंबर 18 करने के लिए। चलिए जी थोड़ा सा स्पेस ले लेते हैं। ओके, सो circle हम लोग एक ड्रॉ कर लेते हैं। इससे पहले कि क्वेश्चन पे आगे चले circle ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमारा circle हो गया। अब इस circle पे तीन पॉइंट है जिससे कि circle पास कर रहा है। Suppose this point is taken as A, A का कोऑर्डिनेट गिवन है फाइव सेवन, ए का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा फाइव सेवन। ओके, बी का कोऑर्डिनेट यहाँ पे बी ले लेते हैं। बी का कोऑर्डिनेट गिवन है क्वेश्चन में eight one eight one and C का कोऑर्डिनेट, सी पॉइंट यहाँ ले लेते हैं। सी का कोऑर्डिनेट है one three, so this is one three. Approximately कहीं पे भी हम लोग कोऑर्डिनेट्स ले सकते हैं। सो इक्वेशन हम एज्यूम करेंगे x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero. हमने ये इक्वेशन एज्यूम किया। चूंकि circle पॉइंट ए से पास कर रहा है, circle का जो पास कर रहा है पॉइंट ए से जिसका कोऑर्डिनेट फाइव और सेवन है, तो पॉइंट ए के करस्पॉन्डिंग हम लोग क्या लिखेंगे इक्वेशन ऑफ circle के लिए, x की जगह फाइव पुट करेंगे, सो दिस इज ट्वेंटी फाइव, y की जगह seven, so this is forty nine plus ten g plus fourteen y plus c is equal to zero. Simplify करेंगे इसको तो ये हमारा आ जाएगा ten g plus fourteen f, ten g plus fourteen f plus c is equal to minus seventy four. Suppose ये इक्वेशन वन हो गया, ठीक है। सिमिलरली बी पॉइंट ले लेंगे, बी से पॉइंट बी से भी circle पास करेगा। पॉइंट बी क्या है एट वन, इसके करस्पॉन्डिंग अगर हम लोग लिखेंगे तो sixty four plus one plus sixteen g plus two f plus c is equal to zero. So यहां से हम लोग लिख सकते हैं sixteen g plus two f plus c is equal to minus sixty five. ये इक्वेशन क्या हो गया, सेकेंड हो गया।
पॉइंट सी से पास करेगा circle, पॉइंट सी का कोऑर्डिनेट है हमारा कौन सा, one three, so we can write one plus nine plus two, uh, plus two G, two G plus, uh, six F, तीन, थ्री पुट करेंगे वाई की जगह तो three multiply by two six F plus C is equal to zero. Equation क्या बन जाएगा, two G plus six F plus C is equal to minus ten. ये तीन इक्वेशन आ गया हमारे पास, ठीक है, equation first, equation second and equation third, ये तीन इक्वेशन आ गया। ओके, अब हम लोग क्या करेंगे, ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे इस इक्वेशन में सभी कोफिशिएंट, जो कोफिशिएंट सी है, सी का कोफिशिएंट वन है, कांस्टेंट टर्म है, तो इस तीनों इक्वेशन को हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो इक्वेशन टू में से अगर इक्वेशन वन को घटाते हैं, टू में से वन को घटाते हैं तो क्या हो जाएगा, sixteen G minus ten G, तो क्या हो जाएगा सिक्स जी, ठीक है, two F minus fourteen F, तो क्या हो जाएगा minus twelve F, okay, C minus C zero, so this is equal to minus seventy four minus minus plus, ये क्या हो जाएगा सिक्सटी फाइव, तो आई थिंक ये हो जाएगा इलेवन। सो जो नया घटाने के बाद बनेगा इक्वेशन, अगर हम इक्वेशन घटाएंगे तो दिस इज, <clears throat> ये हमारा बन जाएगा six G minus twelve F and, uh, ये हो जाएगा, uh, नाइन, वेट ए मिनट, ये कितना हो जाएगा minus seventy four minus minus plus sixty five, seventy four में से सिक्सटी फाइव जाएगा तो ये हो जाएगा nine. So we can write here this is equal to nine. ये इक्वेशन फोर हो गया। ओके, अब इक्वेशन थर्ड में से इक्वेशन टू को घटाते हैं, माइनस करेंगे <clears throat> तो two G minus sixteen G, तो क्या हो जाएगा हमारा ये, माइनस फोर्टीन जी, ठीक है, minus fourteen G six F minus two F, तो ये क्या हो जाएगा plus four F, so this is equal to ten <coughs> minus minus sixty five, तो ये हो जाएगा हमारा टेन माइनस माइनस सिक्सटी फाइव, तो ये, अ, मिल के आ जाएगा minus, uh, ten minus minus sixty five, तो ये हो जाएगा नाइन एट, नाइन नाइन, ये हो जाएगा हमारा plus fifty five. Okay, so equation ये क्या हो गया फाइव। इसी तरह से इक्वेशन बनाना। अब देखिए ध्यान से, <clears throat> हमें ना इक्वेशन फोर और इक्वेशन फाइव को सॉल्व करना है, तो क्या करेंगे, अगर इक्वेशन फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा minus forty two G plus twelve F, और ये हो जाएगा वन फिफ्टीन। ओके, ये इक्वेशन क्या हो गया सिक्स हो गया। अब यहां से फोर प्लस सिक्स को ऐड करते हैं तो क्या हो जाएगा Minus forty two g plus ये हो जाएगा minus thirty six g, okay, और ट्वेल्व ट्वेल्व ये जीरो हो जाएगा और ये हो जाएगा हमारा one fifty nine, one fifteen plus nine, so this is one twenty four. I hope आपको समझ में आ गया होगा। सो जी की वैल्यू यहाँ से हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। So g can be written as minus one twenty four divide by how much, thirty six. Okay, थोड़ा सा कैलकुलेट किया करें, इसको डिवाइड करेंगे तो सिक्स से करेंगे तो सिक्स, वेट ए मिनट, ये कैलकुलेट कीजिए, फिफ्टीन थ्री ज़ा ये वन सिक्सटी फाइव आएगा, one sixty five plus nine one seventy four आएगा ये, ठीक है। So minus one seventy four over thirty six, so one seventy four over thirty six, तो यहाँ से हमारा हो जाएगा सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स और सिक्स टू जा ट्वेल्व और ये हो जाएगा फाइव, सो नाइन। सो जी की वैल्यू आ गया यहाँ पे हमारे पास minus twenty nine over six. कुछ इरेटिक वैल्यू आता है एस एल लोनी के बुक में, कैलकुलेशन कुछ ज़्यादा ही टफ हो जाता है, ठीक है। सिमिलरली अगर जी की वैल्यू अगर हम इक्वेशन किसी इक्वेशन में पुट करें, कौन सा इक्वेशन में पुट करते हैं, सपोज इक्वेशन सिक्स में पुट करते हैं, ठीक है। So minus forty two into g is minus twenty nine over six, ये जी की वैल्यू हो गई, plus twelve f is equal to one sixty five. यहाँ से हम एफ की वैल्यू निकालेंगे, कैलकुलेट करेंगे, तो एफ की वैल्यू मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये आता है माइनस नाइनटीन ओवर फोर, और जब जी और एफ की वैल्यू को पुट करते हैं तो सी की वैल्यू जो हमारे पास आएगा वो फिफ्टी सिक्स ओवर थ्री आ जाता है, फिफ्टी सिक्स ओवर थ्री। तो जी की वैल्यू आ गई, एफ की वैल्यू आ गई और सी की वैल्यू आ गई। इस तीनों को हमें किसमें पुट करना है, इक्वेशन में। So we have equation x x square plus y square plus two into g, g is minus twenty nine over six two g x plus two f is minus nineteen over four y plus c is fifty six over three is equal to zero. Simplify करके लिखेंगे तो ये हमारा आ जाएगा three x x square plus three y square minus twenty nine x और minus twenty nine x, simplify करके लिखेंगे तो minus nineteen y plus fifty six, minus nineteen y plus fifty six, ये हमारा this is equal to zero equation of circle बन जाएगा। आप इसको लास्ट स्टेप को थोड़ा सा आप खुद से कैलकुलेट कीजिए, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन हो गया, कौन सा क्वेश्चन नंबर हम लोगों ने ये 18 वाला किया था, 19 नहीं किया, चलिए 20 करते हैं। 19 आप खुद से करेंगे, 20 कर लेते हैं क्वेश्चन, काफी लंबा लंबा क्वेश्चन है इसमें, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 20 कहता है A B C D is a square whose side is a, तो ए बी सी डी एक स्क्वायर है, तो हम लोग एक्स वाई ले लेते हैं पहले। A B C D square है जिसका साइड ए है। Taking A B and A D as axis, so ये पॉइंट ए हो गया, ये बी हो गया, ए बी सी कहीं और होगा, यहाँ पे डी हो जाएगा, स्क्वायर है, और यहाँ पे सी हो जाएगा, ठीक है। तो ए बी सी डी इस तरह से ले लेते हैं, ये स्क्वायर है। ओके, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। <clears throat> ये एक्सिस के हिसाब से ले लिया। Prove that equation to a circle circumscribing the square is, अब इस स्क्वायर को circle क्या कर रहा है, इस तरह से सर्कमस्क्राइब कर रहा है, ठीक है। तो अब इस circle जो है इसका इक्वेशन फाइंड आउट करना है, और क्या रहा है ये इक्वेशन जो होगा x square plus y square is equal to a x plus y होगा, ये कह रहा है प्रूफ करने के लिए। देखिए <clears throat> यहाँ पे अगर हम लोग ध्यान से देखेंगे तो अगर ए की बात करें तो ए का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, जीरो जीरो, राइट। बी का कोऑर्डिनेट अगर हम देखना चाहें तो बी का कोऑर्डिनेट सपोज ये एक्स एक्सिस को बी पॉइंट ए पे कट कर रहा है तो ए जीरो, डी का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा जीरो ए, और <clears throat> अगर हम लोग ए बी सी की कोऑर्डिनेट की बात करें तो ये हो जाएगा ए ए, ठीक है, इस तरह से ले लेते हैं, ठीक है। सो <clears throat> इक्वेशन हमारा कैसे निकलेगा, एक तो ये हो जाएगा कि जनरल इक्वेशन मान लेते हैं कि x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero, ठीक है। अब ये ए से पास कर रहा है तो ए के करस्पॉन्डिंग पॉइंट से पास कर रहा है, मतलब जीरो जीरो से पास कर रहा है। डैट इंप्लाइज जीरो, एक्स की वैल्यू एक्स स्क्वायर में जीरो डालेंगे, plus zero plus two into g into zero, ये भी zero, two into f into y, y भी zero, plus c is equal to zero. तो ये आ जाएगा हमारा c is equal to zero. तो यहाँ से सी की वैल्यू <clears throat> जीरो आ गई। अब यही इक्वेशन, यही circle जो है बी से पास कर रहा है जिसका कोऑर्डिनेट ए जीरो है, ठीक है। तो x के जगह हम लोग ए स्क्वायर, y के जगह zero plus two g into x के जगह ए डालेंगे, y के जगह जीरो प्लस सी के जगह जीरो इज इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से a square plus two a g is equal to zero, तो यहाँ से g की वैल्यू जो आएगा हमारा माइनस ए बाई टू आ जाएगा। जी की वैल्यू क्या आ जाएगा minus a by two, right. और यही इक्वेशन जो है, यही circle पॉइंट सी से भी पास कर रहा है।
पॉइंट डी से ले लेते हैं, पॉइंट डी से पास कर रहा है, ठीक है। पॉइंट डी से अगर पास करेगा तो x coordinate zero plus y coordinate a square plus two g x, so ये zero plus two into f into y, y हमारा हो जाएगा a plus c is equal to zero already, so this is equal to zero. तो एफ की वैल्यू यहाँ से आ जाएगा minus a by two, minus a by two, f की वैल्यू भी माइनस ए बाई टू आ जाएगा। सो इक्वेशन जो बनेगा circle का, equation of, equation of circle क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x square plus y square plus two g, g की value minus a by two into x plus two into f, f की value minus a by two into y plus c, c की वैल्यू कितना है जीरो, सो जीरो पुट कर दिया। सो यहाँ से टू से टू कैंसिल हो जाएगा और ये भी टू से टू कैंसिल हो जाएगा। सो इक्वेशन क्या बन गया, x square plus y square minus a x minus a y is equal to zero. और यही प्रूव करने के लिए कह रहा था, x square plus y square minus a x minus a y, यही प्रूव करने के लिए कह रहा था। ये तो तीन पॉइंट से पास हम लोगों ने करके इक्वेशन को निकाला। क्या हम लोग ऐसे निकाल सकते हैं? अगर ये circle है, देखिए अगर ये ए है, ठीक है, ये सी हो जाएगा ए ए, तो ए सी का मिड पॉइंट क्या हो जाएगा हमारा, ए सी का मिड पॉइंट क्या हो जाएगा सेंटर। सो सेंटर का कोऑर्डिनेट अगर हम सेंटर को ओ सेंटर को एम मानते हैं तो सेंटर का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा ए बाई टू और ए बाई टू। और Radius अगर निकालना है तो A by two O M radius हो जाएगा, O M is equal to under root a by two का होल स्क्वायर माइनस जीरो का whole square, so a by two का होल, समझ में आ रहा है। तो ये हमारा आ जाएगा a by two into a by two into radius क्या हो जाएगा, <clears throat> this is a by two का स्क्वायर इंटू टू, सो ये रूट में हो जाएगा, so root two into a by two, so a by root two इसका Radius हो जाएगा। और दूसरा तरीका ये इक्वेशन ऑफ circle क्या हो जाएगा, x minus a by two का square plus y minus a by two का square is equal to radius का square, that is a by root two का स्क्वायर। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। और इसी को एक्सपैंड करेंगे तो क्या हो जाएगा, x square plus a square over four minus two into a by two into x plus y square plus a square over four minus two into a by two into y is equal to a square divide by two हो जाएगा। सो आप देखिए ध्यान से, ये एक्स स्क्वायर बन गया, ये प्लस वाई स्क्वायर बन गया, ये टू से टू कट जाएगा तो ये माइनस ए एक्स, और यहाँ से टू से टू कट जाएगा तो ये माइनस ए वाई। यहाँ पे a square divide by four है, यहाँ पे a square divide by four है, दोनों ऐड होकर ए स्क्वायर बाई टू हो जाएगा। राइट हैंड साइड में भी ए स्क्वायर टू है तो ये जीरो हो जाएगा, so this is equal to zero. तो इस तरीके से भी हम क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो एक तरीका नहीं हो सकता है क्वेश्चन को करने का, एक से अधिक तरीका भी हो सकता है।
जैसे जैसे हम क्वेश्चन में आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे तरीका देखते जाएंगे, कॉन्सेप्ट डेवलप करते जाएंगे। तो ये दो क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन और है, ये क्वेश्चन मैंने आपके होमवर्क के लिए छोड़ा है। क्वेश्चन क्या था कि A B A minus B, इसको मैं लिख देता हूं यहाँ पे, तीन पॉइंट है जिसे circle पास कर रहा है, पॉइंट पी ले लेते हैं, ए बी पॉइंट क्यू ले लेते हैं, इसका कोऑर्डिनेट ए माइनस बी, और पॉइंट सी ले लेते हैं जिसका कोऑर्डिनेट है हमारा A plus B, A plus B and A minus B. ये तीन पॉइंट है, इससे circle को <clears throat> इस तीन पॉइंट से circle पास कर रहा है। तो you have to find the equation of circle. Equation of circle जो भी आता है प्लीज कमेंट बॉक्स में बताएं। तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग 21, 22 और 23, 3 या 4, 24 तक क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे। अब वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, कंटेंट को पूरा देखें, शेयर करें कंटेंट को, और पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक तो बनता है, लाइक आप कर सकते हैं वीडियो को। आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। हैव ए नाइस डे, जय हिंद।